हेलो मेरे ड्रैगन्स, सभी ड्रैगन्स का स्वागत है। एंड ये आपके लिए स्पेशली बैच बनाई गई है ताकि आपका जो प्रिपरेशन है क्लास टेंथ का वो एक बहुत ही अच्छी तरीके से अच्छे लेवल पे हो सके। तो हमारे फैसिलिटीज़ Dragon Batch के बता देता हूँ और आपको मैक्सिमम एडवांटेज कैसे उठाना है इस Dragon Batch का मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए, जो फीचर्स हैं, सबसे पहला जो फीचर है हमारे पास वो है कि लेसन के वीडियोस आपको डेली बेसिस पे तीनों सब्जेक्ट के मिलते रहेंगे। आपको साइंस का मिलेगा, आपको एसएसटी का मिलेगा, आपको मैथ्स का मिलेगा। तीनों सपोज जो सब्जेक्ट्स हैं रोज़ हमारे इसके वीडियोस आते रहेंगे, ठीक है, प्रिपरेशन के, मतलब like you know lesson wise, ऐसे वन शॉट रिवीजन वगैरह टाइप्स नहीं होंगे। एक्चुअली मैं पढ़ाऊंगा like you know topic wise, सब टॉपिक वाइज हम लोग पढ़ाएंगे, ऐसे वन शॉट रिवीजन वगैरह नहीं होंगे। तो आपको टॉपिक पढ़ाया जाएगा पूरा डिटेल में। सेकंड चीज़, आपकी एमसीक्यू टेस्ट भी होगी। एमसीक्यू टेस्ट होगी मतलब टॉपिक सब टॉपिक वाइज, मतलब पूरा लेसन पे नहीं, टॉपिक वाइज, मतलब उसमें का कोई छोटा टॉपिक भी वीडियो हो गया उसके ऊपर बाद में आपको टेस्ट देना है। बाद में आपकी चैप्टर वाइज, मतलब आपका एक लेसन खत्म हो गया, मान लो इलेक्ट्रिसिटी मैंने फिजिक्स में से लिया, वो खत्म हो गया, उसके ऊपर भी एक एग्जाम होगी। आपको नोट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे कि जो आपको याद करने हैं, लेसन के नोट्स भी याद दिए, दिए जाएंगे आपको। और आपका doubt solving sessions, doubt solving sessions के लिए क्या करना है, आपको टेलीग्राम पे सपोज लेट से डाउट्स भेज देने हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है। आपके जो भी डाउट्स हैं, कुछ है, आप उसमें भेज सकते हैं, ठीक है। And I will reply it as soon as possible. And practice sessions, practice sessions मतलब जिसके अंदर हम लोग क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे वो भी सेशंस होंगे। एंड मेंटी क्विज भी होगा, Menti quiz from time to time will be taken on the different subjects. अब इसके अंदर देखो, मतलब लाइक आपका सब्जेक्टिव भी हो रहा है इसमें, एक तो मैं एमसीक्यू भी ले रहा हूँ और तुम्हारा सब्जेक्टिव भी करा के दे रहा हूँ। मतलब जैसे कि स्कूल का टेस्ट, आपको क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा, आप उसके आंसर्स अपलोड करोगे, फिर मैं आपको चेक करके वो पेपर दूंगा, ठीक है, सब्जेक्टिव टेस्ट। अब उसके अंदर एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है सिर्फ कि आपको ये पूरे फैसिलिटीज़ को लेट्स से एक्सेस करने के लिए सबसे पहला आपको एक काम करना है, आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। वीडियो को सब लेट्स से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको सभी नोटिफिकेशन मिले। एंड सब्सक्राइब करते वक्त वहाँ पे बेल आइकन रहता है, बेल आइकन को दबाओ एंड बेल आइकन को दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशंस करो, ठीक है। उसमें कैसा रहता है, सम नोटिफिकेशंस या फिर रेयर नोटिफिकेशन ऐसा कुछ रहता है, तो आप ऑल नोटिफिकेशन कर दो, मतलब कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस नहीं होगा। बेल के अंदर भी टाइप्स है, तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, बेल के आइकन के बाजू में एक, एक ड्रॉप डाउन एरो होगा, उसमें लिखना, क्लिक करना ऑल नोटिफिकेशंस। सेकंड चीज़ आपको करनी है कि टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना है अपने। टेलीग्राम एप्लीकेशन इंस्टॉल करो अपने मोबाइल में और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लो। उसके ऊपर टाइम टेबल के अपडेट्स, आप डाउट भी भेज सकते हो। तो ये कुछ भी अपडेट्स, एक तो अपडेट्स मैं उसी के ऊपर दूंगा और सेकंड थिंग आप उसके ऊपर डाउट्स भी पूछ सकते हैं, ठीक है। थर्ड थिंग, ये जो टेस्ट है ऑब्जेक्टिव टेस्ट, सब्जेक्टिव टेस्ट, इसके लिए एक क्लासरूम एप्लीकेशन हम लोग यूज़ कर रहे हैं। तो आपको क्या करना है कि उस क्लासरूम को ज्वाइन करके रखना है। तो क्लास टेंथ का क्लास टेंथ का एक क्लासरूम। तो ये क्लासरूम आप सपोज लेट से ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, आप मोबाइल से भी एक्सेस कर सकते हैं और आप लेट से लैपटॉप, टैबलेट उससे भी एक्सेस कर सकते हैं। इसको कैसे ज्वाइन करना है, सपोज लेट से इस क्लास को, एप्लीकेशन का नाम है एडमोडो, ठीक है, एप्लीकेशन का नाम क्या है, एडमोडो। आपको क्या करना है कि हमारा, मेरा जो क्लासरूम है उसको आपको ज्वाइन करके रखना है। उसी के अंदर आपको सभी अपडेट्स आएंगे, ऑब्जेक्टिव टेस्ट कब हो रही है, सब्जेक्टिव टेस्ट कब हो रही है, उसी में से आपको एग्जाम भी देना है। मतलब आपको कोई कोई चीज़ इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये एडमोडो इंस्टॉल करके रखना है अपने मोबाइल के अंदर। अगर आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं तो वेबसाइट की लिंक है। इस क्लासरूम को जल्दी से जल्दी से ज्वाइन करो क्योंकि इसी में आपको सभी अपडेट्स हैं। इसको ज्वाइन करने का तरीका क्या है, आप एक काम कर सकते हो, आप ज्वाइन कर सकते हो with the help of instructions. इसकी पीडीएफ, इसकी पीडीएफ सपोज लेट से कैसे ज्वाइन करना है वो लिंक में डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा कि how to join let say classroom. अब क्लासरूम को हम लोग कैसे ज्वाइन अप कर सकते हैं और उसके इंस्ट्रक्शंस वगैरह, उसमें कोड वगैरह सब दिया हुआ है। आप एटलीस्ट उतने लिटरेट हैं, आप दसवीं में हैं तो at least you can understand how to join. तो instructions everything is given there code के साथ, आप खाली ज्वाइन कर लो, बाकी सबको अपडेट्स आपको एप्लीकेशन पे आती रहेंगी कि कौन सी टेस्ट कब है, सब्जेक्टिव टेस्ट कब है, आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, बस आपको टेस्ट देना है उसके हिसाब से। तो लर्निंग वीडियोस, लेसन वीडियोस हम लोग रोज अपडेट करेंगे, रोज रिकॉर्डेड वीडियोस प्रीमियर कराए जाएंगे आपको तीस तीस मिनट के, तीस minute for S S T, तीस मिनट ऑफ साइंस एंड तीस मिनट ऑफ मैथ्स। लेकिन ऐसा एक आधे दिन हो सकता है कि एक आधा टॉपिक हम लोग ज़्यादा डिटेल में ले खींच रहा है, इसलिए एक ही सब्जेक्ट के वीडियोज़ आ गए सभी, और उस दिन फिर मैथ्स या फिर सपोज लेट से सपोज एस एस टी नहीं हो रहा है, सिर्फ साइंस ही हो रहा है, ऐसा हो सकता है। लेकिन हम लोग सिलेबस प्रॉपरली कंप्लीट करेंगे, पूरा साल भर चलेगा ये प्रोग्राम। तो बैच में जल्दी से एनरोल कर लो, उसके लिए वीडियो को सब्सक्राइब करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, फिर टेलीग्राम के एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके अपने ग्रुप को ज्वाइन करना है, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अपना जो एडमोडो एप्लीकेशन मोबाइल में इंस्टॉल करके या फिर आप लैपटॉप में सपोज लेट से वेबसाइट को विजिट करके उसको ज्वाइन कर लेना है। So join Edmodo classroom, Edmodo classroom को ज्वाइन करना है, उसके इंस्ट्रक्शंस हमारे इसमें दिए हुए हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो ये जल्दी से कर लो and welcome to the dragons batch and let's say hopefully हम लोग साथ में मिलके वी विल क्रिएट हिस्ट्री. तो welcome dragons and do let's say follow the steps which have been told to you. आप जल्दी से कर लो वो तीन चीज़ें, channel subscribe, Telegram join and Edmodo classroom को ज्वाइन कर लेना है, बस दैट्स इट. बाकी सभी अपडेट्स आपको उसके ऊपर आते रहेंगे। चलिए, तो आज एसएसटी में सोशल साइंस में हम लोग हिस्ट्री के साथ शुरुआत कर रहे हैं और इसके अंदर हम लोग देखने वाले the riseofnationalismineurope. तो रोज़ लेक्चर्स होंगे, आपको खाली इतना करना है कि आपको खाली रोज़ अटेंड करना है इन सेशंस को according to the time. Timings generally change नहीं होंगे, लेकिन अगर कोई लेक्चर सपोज से किसी का ड्यूरेशन ज़्यादा हो गया, कम ज़्यादा हो गया तो टाइमिंग चेंज हो सकते हैं, लेकिन उसके अलावा कुछ चेंजेस नहीं होंगे। और I hope सभी ने लेट से ज्वाइन करके रखा हुआ है, अपना एडमोडो का क्लासरूम, अपना क्लासरूम को ज्वाइन करके रखा है ताकि आपको क्विज, नोट्स और सभी अपडेट्स मिल सके। तो टेलीग्राम अपनी ये चैनल को सब्सक्राइब करना है, सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करो। सेकंड चीज़, अपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो। एंड तीसरी चीज़, अपने क्लासरूम एडमोडो क्लासरूम को मेरे वाले ज्वाइन कर लो ताकि आपको नोट्स, डाउट्स वगैरह बाकी सब सॉल्व हो सके। तो उसका बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का, आप ग्रुप को ज्वाइन कर लें। एंड फिर बाकी का एडमोडो का क्लासरूम का डिटेल्स का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उसको फॉलो करें उन इंस्ट्रक्शंस को एंड क्लासरूम को ज्वाइन करें, विद चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। चलो वीडियो को लाइक करो जल्दी से और शुरू करते हैं हमारा लेसन। सो हमारा लेसन का नाम है riseofnationalismineurope. देखिए ये हिस्ट्री का लेसन है, आपको कैसा करना पड़ेगा, अभी एनसीईआरटी या फिर सीबीएसई का जो हिस्ट्री होता है काफ़ी लंबा होता है, मतलब लाइक you know topics इसके अंदर बहुत ज़्यादा होता है, तो आपको थीम वाइज पढ़ना पड़ता है, मतलब you have to understand each and every point, तभी जाके आपको कैसा है याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिर अपने आप याद हो जाता है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो हम लोग आज इंट्रोडक्शन देख रहे हैं, पहला पार्ट। ओके, सो बुक में लेसन के स्टार्टिंग में ही अपने को एक फ़ोटो दिया हुआ है, राइट? इतना बड़ा एक फ़ोटो दिया हुआ है ये वाला, एंड uh, नीचे कुछ दिखा हुआ है, the dream of world wide democratic and social republic, the pact between nations, a print prepared by Frederic Suro 1848। ठीक है, 1848 में ये पेंटिंग uh, बनाई गई थी and this was this printing was done by Frederic Suro. तो ये प्रिंट किसकी है? फ्रेडरिक सुरो की है एंड इसी ने ये चीज़ बनाई है, ये पूरा सपोलेट से the image you are seeing. तो ये क्या डिपिक्ट करता है डेमोक्रेटिक एंड सोशल रिपब्लिक, और कब में बना है? 1848। चलो शुरुआत करते हैं। तो लेसन की ले, लेसन का नाम क्या है? riseofnationalismineurope. ये लेसन के स्टार्टिंग में ही हमको एक फ़ोटो दिया गया है जो सपोलेट से किसने बनाया है? फ्रेडरिक सुरो ने बनाया है। अब फ्रेडरिक सुरो कौन है? ये एक फ्रेंच आर्टिस्ट है, उसका नाम है ये। फ्रेडरिक सुरो क्या है? It's a name, ये नाम है। जैसे हमारे पास होते हैं let's say Chantu Bantu, हाँ, तो ऐसा उनका नाम है। I know थोड़ा सा डिफरेंट है, लेकिन आपको याद रखना पड़ेगा फ्रेडरिक सुरो, ठीक है, स्पेलिंग भी आपको याद रखनी पड़ेगी। तो ये नेम है। He is a French artist and उसने uh, ऐसे टाइप के कितने प्रिंट्स बनाए थे? ऐसे चार प्रिंट बनाए थे। ये तो भी तुम्हारे पास एक है, एक्चुअली उसने चार प्रिंट बनाए थे। ये वाले देखो, ये चार है। दिस इज द फर्स्ट की जो आपके टेक्स्ट बुक में दिया वाला है। ये सेकंड उसने और एक बनाया था, ये तीसरा है और एक चौथा है। इतने सारे चार प्रिंट्स उसने बनाए थे, लेकिन आपको सिलेबस में कितना है? सिर्फ एक ही है। एंड thank God सिर्फ एक है, क्योंकि बाकी के फिर आपको बहुत ही ज़्यादा सपोलेट से याद करना पड़ता है इन्फॉर्मेशन। तो एक ही अपने बुक में, दैट्स अ गुड थिंग, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो उसके चार प्रिंट्स थे और ये कब की बात है? 1848 में उसने बनाया था। नंबर कितना मस्त है देखो, 848, ठीक है, मतलब 8 उसका आधा फिर डबल, सही है, 848। और फ्रेडरिक सुरो ने ये प्रिंट में वो क्या दर्शाना चाहता था, देखो कोई भी ऐसी इमेज रहती है, कुछ रहता तो उसके अंदर ना कुछ वो कॉन्सेप्ट बताते रहते हैं। अच्छा, तो क्या कॉन्सेप्ट बताया फिर फ्रेडरिक सुरो ने इस फोटो के जरिए? तो इस प्रिंट के जरिए उसने ये बताया कि वो वर्ल्ड को ऐसे लेट्स से इमेजिन करता था कि पूरा वर्ल्ड कन्वर्ट हो चुका है into democratic and social republic. किस में कन्वर्ट हो गया? अपने जो पूरे वर्ल्ड है वो देशों में कन्वर्ट हो गए, they have converted to nations, nations में कन्वर्ट हो गए हैं। और जो किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है? Democratic and social republic. What do you mean by democratic? Democratic in the sense democracy पे चलने वाले, ठीक है। डेमोक्रेटिक मतलब क्या? जो डेमोक्रेसी पे चलने वाले, मतलब यहाँ के जो लीडर्स हैं वो कौन चुन के देंगे? लोग चुन के देंगे, ठीक है। सो डेमो, डेमोक्रेटिक मतलब क्या? डेमोक्रेसी पे based. And what do you mean by social republic? Social republic का क्या मतलब है? सोशल रिपब्लिक का मतलब ये होता है कि उनका जो ये है, क्या बोलते हैं, उनका जो लीडर है, उनका जो हेड है, मतलब कंट्री का जो हेड है, तो वो कौन है? राजा महाराजा नहीं है, तो सपोज लेट अस से लोगों ने चुन के दिया है। सो बेसिकली लाइक पीपल का पावर थोड़ा ज़्यादा है। जो हेड है, जो हेड है सपोज लेट से कंट्री का, वो कैसा है? लोगों ने चुन के दिया है। That means he is elected. राजा महाराजाओं के जैसे नहीं कि भाई किंग है तो उसका बेटा देश का हेड बनेगा, देश का लेट्स से एक, एक मेन चीज़ बनेगा, एक हेड बनेगा, ऐसा नहीं है। रिपब्लिक के अंदर कौन हेड रहता है? लोग चुन के देते हैं। तो democratic and social republic, I hope the meaning is clear. Democratic मतलब डेमोक्रेसी बेस्ड, सोशल रिपब्लिक मतलब जिसका हेड इलेक्टेड होता है। जैसे कि हमारे यहाँ पे इलेक्टेड है तो हमारा रिपब्लिक है, रिपब्लिक ऑफ इंडिया बोलते हैं हमको। तो ये ऐसा चीज़ को कौन इमेजिन करता था? फ्रेडरिक सुरो। तब के टाइम पे ऐसे कंट्रीज नहीं थे मतलब कि जो डेमोक्रेटिक एंड सोशल रिपब्लिक पे बेस्ड हो, तो फ्रेडरिक सुरो उसको इमेजिन करता था फोटोज के जरिए। अब आगे बढ़ने के पहले तुम्हारे को दो टर्म्स पता होना चाहिए। एक होता है एब्सोल्यूटिस्ट गवर्नमेंट और एक होता है नेशन स्टेट। एक क्या होता है? एब्सोल्यूटिस्ट गवर्नमेंट और एक नेशन स्टेट। एब्सोल्यूटिस्ट गवर्नमेंट बोले तो क्या मतलब? इसका जो हेड होता है वो कौन होता है? मोनार्की होती है। हेड कौन होता है? Monarchy. Now what is monarchy? मतलब the head is from the royal family. Royal family से मतलब राजा महाराजाओं का राज है। एब्सोल्यूटिस्ट गवर्नमेंट जनरली कैसी रहती है? मोनार्की की थी तब के ज़माने में। तो देखो एब्सोल्यूटिस्ट समटाइम्स डिक्टेटरशिप के साथ भी कनेक्टेड रहता है, जैसे कि हिटलर का राज था वगैरह वगैरह। लेकिन उसके साथ ये वाला कंपेयर मत करो क्योंकि तुम्हारे सिलेबस में जो है absolutist government, they are talking about monarchy, मतलब रॉयल फैमिली से कोई राजा या फिर कोई रानी रूल कर रही है कंट्री के ऊपर, रॉयल फैमिली। एंड ये गवर्नमेंट कैसी रहती थी? ये जनरली रिप्रेसिव रहती थी, मतलब लोगों को दबा के रखती थी। रिप्रेसिव मतलब क्या? लोगों को दबा के रखना। सेंट्रलाइज्ड रहता था, मतलब पावर हमेशा एक ही आदमी के पास रहता था, एक ही प्लेस पे रहता था, ऐसा सब, सब लोगों के अंदर पावर डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं था। और तीसरी चीज़ क्या थी? मिलिटराइज्ड, पूरा मिलिटराइज था, मतलब उनकी मिलिट्री के बलबूते के ऊपर वो अपना राज चलाते थे, तो मिलिटराइज था।
नेशन स्टेट क्या होता है? It's a group in which people and rulers develop common identity. इसमें कैसा था, this is more like empire, एक एम्पायर के जैसा है वो। मतलब सपोज लेट अस से एक, अ, क्या बोल सकते हैं, एक राज कारोबार के जैसा है वो। बट नेशन स्टेट बोले तो क्या है, नॉर्मल जो आज का जो कॉन्सेप्ट है देशों का, उसको बोलते हैं नेशन स्टेट। वो नेशन स्टेट और पहले के इसमें क्या फ़र्क है, देखो वो एम्पायर है, साम्राज्य है वो, एब्सोल्यूटिस्ट बोले तो साम्राज्य, किसी राजा का साम्राज्य। नेशन स्टेट बोले तो कैसा रहता है, ये ऐसा देश होता है कि जिसके अंदर लोगों के अंदर एक कॉमन आइडेंटिटी हो। जैसे कि मैं या फिर तुम, हम लोग कैसे बोल सकते हैं कि हम लोग इंडिया को बिलोंग करते हैं, क्योंकि हमारे अंदर एक कॉमन आइडेंटिटी है, हमारे पास एक कॉमन नेशनल सॉन्ग है, हमारे पास कॉमन नेशनल लैंग लेट्स से हमारे पास एक, अ, let's say, uh, uh, national suppose let us say songs के अलावा suppose let's say we have a common culture, we have common languages, we have, uh, common ethnic things. तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो हमारे बीच में कॉमन है, and that is what makes us Indian. Let's say मैं और तुम इंडियन क्यों सोचते हैं, because we have something in common, हमारा कल्चर कॉमन है, हमारी लैंग्वेज कॉमन है। मतलब most of the time suppose let's say एक कॉमन लैंग्वेज अगर बात कर रहे हैं तो रीजन वाइज ऑब्वियसली डिफर करता है इंडिया के अंदर, but most of the time हमारा जो कल्चर है वो कैसा कॉमन है, and that is nothing but called as nation state, जिसके अंदर कुछ कॉमन आइडेंटिटी हो। तो, अ, फ्रेडरिक सुरो का फोटो देखते हैं, इसका डिस्क्रिप्शन, क्योंकि एग्जाम में इसका डिस्क्रिप्शन आता है। तो सबसे पहला, अ, फ्रेडरिक सुरो किस प्रकार का उसका विजन था? It was a utopian vision. कैसा था? Utopian. What do you mean by utopian? Utopian मतलब देखो, अगर एक इंग्लिश का वर्ड देखा जाए तो दिस इज समथिंग, एक imaginary, uh, suppose let us say place होती है, एक इमेजिनरी सपोज let us से एक वर्ल्ड। Uh, लेकिन यूटोपियन जब हम लोग बोलते हैं ना तो सिर्फ इमेजिनरी नहीं है वो, it has some more idea to it. Utopian का मतलब ये होता है कि एक ऐसा दुनिया, एक ऐसा लेट्स से, uh, वर्ल्ड कि जहाँ पर कोई सपोज लेट अस से दुखी नहीं है, सबको सब कुछ मिल रहा है, सब लोग खुश हैं, सब लोग भाईचारे के साथ रह रहे हैं, कोई झगड़ा नहीं है, there is no war nothing, और सब पीसफुली रह रहे हैं। तो ऐसा पॉसिबल है क्या वर्ल्ड के अंदर? देखो, एक्सपेक्ट करना गलत बात नहीं है, लेकिन ऐसा होता नहीं है रियलिटी में, right? So Frederick Thoreau was thinking of utopian vision, utopian society, that means imaginary one where people are not suffering, सभी शांति से सब कुछ चल रहा है, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है, राइट? सबसे पहला, world made of democratic and social republic. उसने कैसे इमेजिन किया कि वर्ल्ड कैसा बना हुआ है? डेमोक्रेटिक एंड सोशल रिपब्लिक के बेस्ड, अ, देश बने हुए हैं। Long train of people from Europe and America, यहाँ पर कैसा बताया तुम देख सकते हो, ऐसा एक ट्रेन की जैसे सपोज लेट से लोगों को बताया गया है, सही है, एक ह्यूमन ट्रेन की जैसे। और ये कौन-कौन लोग हैं इसमें? There are two types of, uh, let's say people here, Europe से एंड अमेरिका से। अमेरिका मतलब यूएसए नहीं है, अमेरिकन कॉन्टिनेंट, ठीक है। तो यूरोप एंड अमेरिकन कॉन्टिनेंट से लोग यहाँ पर हैं। Paying homage to Statue of Liberty, किसको होमेज दे रहे हैं? स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी को। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी कहाँ है यहाँ पे? So this is the one, This is a Statue of Liberty. अब ये क्या है? स्टैचू ऑफ लिबर्टी मतलब वो क्या कर रहे हैं, उसको लेट्स से होमेज दे रहे हो। What do you mean by homage? They are paying respect, they are paying respect to whom? Homage let's say to the Statue of Liberty की जो रास्ते में है। फीमेल फिगर, इसको कैसा बताया गया है? फीमेल फिगर बताई गई है। This is a female figure. आप देख सकते हैं उसके एक हाथ में कुछ है, दूसरे हाथ में भी कुछ है। लेट अस सी, एक हाथ में क्या है? एक हाथ में टॉर्च ऑफ एनलाइटनमेंट है। क्या है? एक जलती मशाल है कि जो एनलाइटनमेंट को दर्शा रही है। What do you mean by enlightenment? Enlightenment means suppose let us say, okay, तो एनलाइटनमेंट, एनलाइटनमेंट का मतलब क्या होता है कि बाबा आ, क्या बोल सकते हैं, अवेकनिंग होना, दिमाग की अवेकनिंग होना, मतलब सपोज लेट से नॉलेज मिलना, प्रबोधन मिलना, नॉलेज मिलना या फिर प्रबोधन मिलना, अवेकन होना, इसको एनलाइटनमेंट बोलते हैं। तो लोग मतलब वो कैसा, किस चीज़ का निशानी है वो टॉर्च? एनलाइटनमेंट, मतलब लोग अभी क्या हो गए, अवेक हो गए हैं, अवेक, अवेक मतलब वो सपोज लेट से नॉलेज उनको मिल गया है in one hand, and the other, दूसरे हाथ में क्या है, तुम देख सकते हो पेपर के जैसा कुछ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये वाला shape, let me highlight it up for you, वो ऐसा पेपर के जैसा कुछ है। तो व्हाट इज दैट? वो चार्टर ऑफ राइट्स है। चार्टर ऑफ राइट्स मतलब बिल ऑफ राइट्स, एक पेपर है जिसके अंदर किस चीज़ के राइट्स लिखे हुए हैं, आदमियों के हक क्या होते हैं। आदमी मतलब not male, I am saying male female both, मतलब सभी लोगों के क्या क्या हक होते हैं, क्या क्या राइट्स होते हैं, वो सभी उस पर्टिकुलर पेपर में लिखा हुआ है। ओके, तो एक हाथ में टॉर्च ऑफ एनलाइटनमेंट और दूसरे इसमें क्या है, charter of rights of man. बाद में अर्थ के ऊपर देखो क्या पड़ा हुआ है। अर्थ मतलब कौन सा, ये वाला सामने वाला, देखो यहाँ पे तुम देख सकते हो, यहाँ पर ना आ, ये है, क्या बोल सकते हैं, ऐसे आ, मुकुट वगैरह पड़े हुए हैं, राजाओं के सपोलेट से मुकुट वगैरह पड़े हुए हैं, तो ऐसे फूटे हुए बताए हुए हैं। इसका क्या मतलब है कि जो पहले की इंस्टीट्यूशन थी राजा महाराजाओं की, वो अभी पूरी बंद हो चुकी है, ठीक है, डिस्ट्रॉयड सोसाइटी ये है, सपोलेट से इंस्टीट्यूशंस है। तो ऑन अर्थ क्या है, shattered remains of symbols of absolutist institution. मैंने तो तुमको स्टार्टिंग में बताया था what do you mean by absolutist. Absolutist बोले तो जहां पे राजा महाराजाओं का सपोज लेटर से राजा चल रहा हो, राइट। तो वैसे इंस्टीट्यूशन हमने सपोज लेटर से यहाँ पर फोटो में बताया कि वो पूरे बंद हो चुके हैं और सभी अभी सभी लोग देश के फॉर्म में कन्वर्ट हो गए, मतलब नेशन स्टेट में कन्वर्ट हो गए, मतलब ये खत्म हो गया और नेशन स्टेट में लोग कन्वर्ट हो गए। नेशन स्टेट मतलब किसी देश के रूप में, और पहले कैसा था, एब्सोल्यूटिस्ट था, एब्सोल्यूटिस्ट खत्म हो गया। ओके, तो फूटे वाले बताए वाले उनको जमीन पे। नेक्स्ट चीज इज पीपल ग्रुप्ड, वहां पे लोगों के ग्रुप है according to the nation identified by the national flags and costumes. आप देख सकते हैं फोटो में, आपको बताता हूं, देखो यहाँ पे कैसा है ना कि ये जो लोग हैं ना, तुम देख सकते हो सबके अलग अलग कुछ कपड़े लग रहे हैं, सबके हाथ में एक तो नहीं क्या फ्लैग्स है, तुम देख सकते हो हम्म, सबके हाथ में अपने अपने अलग अलग फ्लैग्स हैं, राइट। और दूर दूर वाले नहीं दिख रहे उतने, लेकिन ऑलमोस्ट लाइक छोटा छोटा इसमें बताया उन्होंने फोटोज में आ, कि सबके हाथ में एक अपने अपने फ्लैग्स है और सबके कपड़े अलग हैं। ना what do mean by that? Flag और कपड़ों का क्या संबंध है? एक्चुअली वो उनके देश का रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। मतलब सपोज let us से ये जो लोग हैं वो कैसा ग्रुपिज्म किया है अकॉर्डिंग टू their nation. तो अपने अपने नेशन के हिसाब से ग्रुपिज्म है। मतलब, मतलब उस पूरे लाइन पे, उस पूरे ह्यूमन ट्रेन में वहां पर ऐसे लोगों के अलग अलग ग्रुप है, एक के पीछे एक। मतलब एक ग्रुप किसी देश को रिप्रेजेंट कर रहा है। मतलब वहां पर कैसा है इस फोटो में, सपोज स्टार्टिंग वाला एक, एक ग्रुप है, दूसरा वाला सेकंड ग्रुप है, बाद में तीसरा, मतलब ऐसे कंट्री के हिसाब से उन्होंने ग्रुपिज्म बनाया। और लोगों को कैसे आइडेंटिफाई करना कि वो उस किस, किसी कंट्री को बिलोंग करते हैं, with the help of a flag and with the help of uniforms, मतलब सॉरी जो कॉस्ट्यूम्स हैं। तो national costumes and national flag के ऊपर से आप लोगों के ग्रुप्स को आइडेंटिफाई कर सकते हो। अब ये जो लॉन्ग ट्रेन है उसके सबसे स्टार्टिंग में कौन है? सबसे स्टार्टिंग में मतलब यहां पर सबसे, यहां पर सबसे फर्स्ट कौन आया था? तो सबसे पहला कौन था? USA and Switzerland, USA and Switzerland. Okay, अब क्वेश्चन ये है कि वो पहले क्यों बताया, मतलब ऐसा क्या स्पेशलिटी है कि भाई तुमने यूनाइटेड स्टेट्स और सपोज let us से ये जो है स्विट्जरलैंड उनको पहले बताया, ऐसा क्यों? वो इसलिए, वो इसलिए क्योंकि ये जो पीछे के जो देश है ना, जर्मनी, फ्रांस वगैरह, ये जो पीछे ऐसे देश जो बताए वाले हैं, ये सभी देश कैसे हैं? बनने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? बनने वाले हैं, मतलब अभी तक बने नहीं है, वो नेशन स्टेट्स बनने वाले हैं फ्यूचर में। लेकिन कैसा है ना, तब तक ये जब फोटो प्रिंट हो रहा था, सब कुछ हो रहा था, during that time USA and suppose let's say जो ये है स्विट्जरलैंड, ये दोनों देश तब तक, तब तक नेशन स्टेट बन चुके थे। यूएसए एंड स्विट्जरलैंड, ये पूरी, पूरी जो ह्यूमन ट्रेन है वो किस बारे में है? नेशन स्टेट्स के बारे में। और सबसे स्टार्टिंग में यूएसए स्विट्जरलैंड को क्यों बताया? क्योंकि उन्होंने पहले ही देश बना चुके थे, दे नेशन स्टेट उनका बन चुका था। तो ये क्लियर हो रहा है कि आपका यूनाइटेड स्टेट्स एंड स्विट्जरलैंड सामने क्यों था, क्योंकि वो नेशन स्टेट बना चुके थे ना, एक देश पहले ही बन चुका था। अभी ऊपर देखो, ऊपर देखो, कहां पर? यहां पर ऊपर ये वाली जगह पे तुम देख सकते हो, यहां पर कौन कौन है? जीसस क्राइस्ट है, राइट, और एंजल्स हैं, and there are saints also, ठीक है, सेंट्स भी हैं। ओके, तो सेंट्स है, एंजल्स है और जीसस क्राइस्ट है। ओके, और यहां पर क्या लिखा हुआ है तुम देख सकते हो, F R A T E R N I T Y, right. वो क्या है? फ्रैटर्निटी। फ्रैटर्निटी मतलब वो ऊपर से ब्लेसिंग दे रहे हैं सभी लोगों को। क्या कर रहे हैं ये लोग? ब्लेसिंग दे रहे हैं। कौन? Jesus Christ, angel and suppose saints, they are let's say giving their showers. सभी को सपोज let's say blessings वगैरह दे रहे हैं कि भाई सब में भाईचारा बढ़े। किसमें? लोगों में नहीं, देशों में। अरे लोग तो ठीक है ना यार, करते ही रहते हैं। एक्चुअली ये पूरा नेशन स्टेट्स के बारे में है ना, तो फ्रैटर्निटी किसमें?
लोगों का नहीं बोल रहे वो, वो किसका बोल रहे हैं? देशों का बात कर रहे हैं। So I hope you are understanding कि भाई वो किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। Is it okay? तो वो क्या कर रहे हैं, किसमें का बता रहे हैं फ्रैटर्निटी? देशों के बीच में का। तो देशों के बीच में का फ्रैटर्निटी चल रहा है, मतलब लोगों के बीच का नहीं, देश मतलब like you know they should combine with themselves, भाईचारे से रहें। तो वो ऊपर से कौन कौन उनको आशीर्वाद दे रहे हैं? Christ, Jesus Christ, saints and angels gaze from heaven, heaven से देख रहे हैं, symbolise fraternity among nations of the world. Fraternity बोले तो क्या? भाईचारा, ठीक है। तो भाईचारा किसके अंदर? Among nations of the world. और वो स्टार्टिंग में यूएसए स्विट्जरलैंड है, राइट? यूएसए स्विट्जरलैंड के बाद कौन है? तो उसके बाद है फ्रांस, फ्रांस के बाद कौन है? जर्मनी, जर्मनी के बाद Austria, then kingdom of Two Sicilies, Lombardy, England, Ireland, Hungary and Russia. अब तुमको क्या लगेगा कि भाई अभी क्या ये पूरे कंट्री की लिस्ट याद रखना ज़रूरी है? नहीं, आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत नहीं है। आपको खाली इतना पता है, दो तीन सपोलेट से आपने याद रखे तो भी चलेंगे। स्टार्टिंग में कौन है? USA and Switzerland, right? आपको मैक्सिमम कितने मार्क का क्वेश्चन आएगा इसके ऊपर? मैक्स टू मैक्स पाँच, राइट? Max to max. इसमें आपके स्टार्टिंग में ही पाँच पॉइंट्स कवर हो जाते हैं। हाँ, तो फिर बचता ज़रूरी नहीं बचता है बाकी की चीज़ें, राइट? हाँ, तो ये चीज़ों को याद कर लो, हो गया, that's it. तो टर्म्स I hope आपको अंडरस्टैंड हो गए। फ्रेडरिक का विजन कैसा था? फ्रेडरिक सुरो का यूटोपियन विजन, और वो क्या चाहता था? Democratic and social republics. तो पूरे देश नेशन स्टेट्स में कन्वर्ट हो जाए, जितने रीजन है वर्ल्ड में, एब्सोल्यूटिस्ट से किस में कन्वर्ट हो जाए? What he wanted was absolutist से किस में कन्वर्ट हो जाए? नेशन स्टेट्स में कन्वर्ट हो जाए। एब्सोल्यूटिस्ट गवर्नमेंट से किस में कन्वर्ट हो जाए? नेशन स्टेट में कन्वर्ट हो जाए। मतलब जहां पर लोगों के अंदर एक कॉमन आइडेंटिटी है लोगों के और रूलर्स के बीच में, ओके, तो नेशन स्टेट्स में कन्वर्ट हो जाए। और फीमेल फिगर उसमें दो, एक फीमेल फिगर है, एक हाथ में टॉर्च ऑफ एनलाइटनमेंट, मतलब अवेकनिंग लोगों के अंदर सपोज ऐसे नॉलेज बढ़ रहा है। दूसरा क्या है? uh, दूसरे हाथ में चार्टर ऑफ राइट्स था, मतलब जिसके अंदर आदमियों के हक लिखे हुए हैं, charter of rights of man. और अर्थ के ऊपर क्या है? फूटे हुए तुम्हारे एब्सोल्यूट इंस्टीट्यूशन, मतलब जो पहले के इंस्टीट्यूशन एब्सोल्यूटिस्ट के, उनके फूटे हुए रिमेन्स, मतलब राजा महाराजा के मुकुट वगैरह वहां पे पड़े हुए हैं जमीन के ऊपर। और नेक्स्ट वाला, पीपल को कैसे ग्रुपिंग किया है? नेशन स्टेट्स के according. And how you can identify people with the help of their national costume and national flag. ऊपर से ये जो लॉन्ग ट्रेन है, सबसे पहले कौन है? सबसे स्टार्टिंग में यूएस एंड स्विट्जरलैंड। क्यों वो सामने है, बाकी के क्यों पीछे है? क्योंकि उनका नेशन स्टेट ऑलरेडी बन चुका था। ये पूरी ट्रेन किस बारे में है? नेशन स्टेट के बारे में। तो United State, Switzerland already nation state बन चुके थे। Next point is about Christ, saints and angel. वो ऊपर से क्या कर रहे हैं? ब्लेसिंग दे रहे हैं। एंड किस बारे में? फ्रैटर्निटी। तो फ्रैटर्निटी किन के बीच में? नेशन स्टेट्स के बीच में, लोगों के बीच में नहीं, नेशन स्टेट्स के। एंड यूनाइटेड स्टेट स्विट्जरलैंड के बाद कौन था? फ्रांस, जर्मनी, बाकी Austria, kingdom of Two Sicilies, Lombardy, England, Ireland, Hungary and Russia. आपने याद नहीं किया तो भी चलता है, it's it's fine. आपको सपोज से थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़े दिनों के बाद याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर, सो ये डिटेल्स मैंने बता दिए हैं। अभी हमारा नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, let's say, ठीक है।
ओके, चलिए फिर तो आज का सपोज लेटर से सेशन शुरुआत है, तो हम लोग आज ज़्यादा नहीं सपोज ये करेंगे। अभी नेक्स्ट सेशन में हम लोग देखेंगे regarding the next of the points from this lesson, ठीक है। आज के लिए इतना से काफ़ी है। ग्रुप को ज्वाइन करके रखो, टेलीग्राम ग्रुप को, uh, अपने क्लासरूम को ज्वाइन करके रखो, एडमोडो के क्लासरूम को, एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है। तो सभी चीज़ें कर दो ताकि आपको सभी अपडेट्स मिल सके। तो रेगुलर बेसिस पे पीरियड्स होंगे, आज शुरुआत है इसलिए ज़्यादा लोड नहीं लेंगे, आराम से करेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर ये पढ़ के रखिए, ठीक है, और आपको फिर बाकी के डिटेल्स ग्रुप के ऊपर आते रहेंगे। चलिए फिर थैंक यू सो मच।